नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Target Civil Services में। चलिए फ्रेंड, आज हम लोग करते हैं टेस्ट नंबर 24, ठीक है। इससे पहले क्या है, 23 टेस्ट हम लोग कर चुके हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहां से जाकर स्टडी कर सकते हैं। सो वेरी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन UPPSC प्रीलिम्स एग्जामिनेशन 2020 के लिए। आइए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन, साथ में आप भी सॉल्व करते रहिए। ओके, चलिए, सो फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है, ठीक है। नाथुला अरुणाचल प्रदेश, लिपुलेख उत्तराखंड, रोहतांग हिमाचल प्रदेश, पालघाट केरल। चलिए अब यहाँ पे बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, यानी नाथुला अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, ये सुमेलित नहीं है। ओके, नाथुला दर्रा कहाँ पे स्थित है? सिक्किम में, ठीक है। जम्मू में आपके बुर्जिल जोजिला, साथ ही हिमाचल प्रदेश में शिपकिला बारालाचा, अरुणाचल प्रदेश बोमडिला एवं केरल में पालघाट, ठीक है। तो ये कुछ दर्रे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं और अक्सर परीक्षा में पूछे जाते हैं। ओके, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कथन है, पश्चिमी घाट की नदियां डेल्टा का निर्माण नहीं करती, कारण वे छोटे मार्ग से तीव्र गति से कड़ी चट्टानों के ऊपर से प्रवाहित होती हैं। चलिए अब यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन बताना है कौन सा सही होगा। सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, ठीक है। ए और आर दोनों सही तथा आर एक ही सही व्याख्या है। आइए देखते हैं इसको। पश्चिमी घाट की नदियां डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं, यानी पश्चिमी घाट की नदियां छोटे मार्ग से तीव्र गति से कठोर चट्टानों के ऊपर से प्रवाहित होती हैं, अतः इससे डेल्टा का निर्माण नहीं हो पाता। क्लियर यहाँ पे क्वेश्चन, यानी तीव्र गति से कठोर चट्टानों के ऊपर से जब आएगी तो क्या है, वो डेल्टा नहीं बना पाएगी। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फान एक स्थानीय पवन है, चीन की, कोरिया की, जापान की, स्विट्जरलैंड की। चलिए सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, यानी स्विट्जरलैंड की। ओके, आइए देखते हैं इसको। स्थानीय तापमान एवं वायु दाब में अंतर के कारण स्थानीय पवनों की उत्पत्ति होती है। इनका प्रभाव सीमित क्षेत्रों में देखने को मिलता है। फान, चिनूक, लो, हरमटन, काराबुरान, सिराको इत्यादि स्थानीय पवन है। फान एक झोंके वाली शुष्क एवं गर्म पवन है। ये हवा दक्षिण आल्प्स के सहारे ऊपर उठती है। अब यहाँ से क्लियर हो गया क्वेश्चन, नोट कर लीजिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाशित तंतु निम्न में से किस सिद्धांत पर काम करता है? तो ऑप्शन है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, अपवर्तन, प्रकीर्णन, व्यतिकरण।
चलिए फटाफट बताइए इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा। फ्रेंड यहाँ पे देखिए राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन यानी पूर्ण आंतरिक परावर्तन। ओके, आइए समझते हैं इसको। प्रकाशिक तंतु पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करता है। प्रकाश सरल रेखा में गमन करता है, लेकिन पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उपयोग करके प्रकाश को वक्रीय मार्ग में चलाया जा सकता है। ठीक है, यानी प्रकाशित तंतु पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर आधारित एक ऐसी युक्ति है जिसके द्वारा प्रकाश सिग्नल को इसकी तीव्रता के बिना क्षय के एक स्थान से दूसरे स्थान तक स्थानांतरित किया जा सकता है। क्लियर हो गया फ्रेंड। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित रसायनों में किसका उपयोग फल पकाने में किया जाता है? इथेफान, मिलेथियान, आइसोप्रोटान, एटाजीन। देखिए फ्रेंड अब यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए, ठीक है, ethephon is a right option. Okay चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीज परीक्षण मूलतः क्या है? शुद्धता हेतु, जमाव हेतु, नमी की मात्रा हेतु या फिर सभी। अब यहाँ पे बीज परीक्षण की बात हो रही है तो ध्यान दीजिएगा। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, नमी की मात्रा हेतु। ओके चलिए समझते हैं इसको। किसी भी फसल का बीज बोने से पूर्व रोपण गुणवत्ता की जांच जैसे बीज शुद्धता, अंकुरण प्रतिशत, क्षमता एवं बीज में नमी हेतु बीज परीक्षण किया जाता है। ठीक है, बीज में नमी के लिए क्या है, बीज परीक्षण किया जाता है। क्लियर यहाँ से क्वेश्चन। सो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? ठीक है, अब यहाँ पे फिर नहीं शब्द लगा है। देवा, बाराबंकी, आरा, महोबा, कर्मा, मथुरा, कचरी, मिर्जापुर। चलिए फटाफट इसका राइट ऑप्शन बताइए। सो राइट ऑप्शन को ऑप्शन सी यानी कर्मा मथुरा, ये क्या है, ये सुमेलित नहीं है, मैचिंग नहीं कर रहा है। अब आइए समझते हैं इसको। कर्मा लोक नृत्य सोनभद्र जिले का है, यानी सोनभद्र व मिर्जापुर के खरवार आदि आदिवासी लोगों द्वारा ये नृत्य किया जाता है। ठीक है, तो कर्मा कहाँ से संबंधित है आपके? सोनभद्र से। क्लियर यहाँ पे क्वेश्चन। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित स्थानों में किसी एक में राष्ट्रकूटों द्वारा एलोरा पहाड़ियों में निर्मित गुफा मंदिर स्थित है। Option A Aurangabad, option B Nashik, option C Gwalior, option D Golconda. चलिए अब यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी औरंगाबाद। यहाँ पे बात हो रही है एलोरा पहाड़ियों में। ओके आइए समझते हैं इसको।
राष्ट्रकूटों द्वारा एलोरा पहाड़ियों में निर्मित गुफा मंदिर महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है। इन मंदिरों में राष्ट्रकूट शासक कृष्ण प्रथम द्वारा निर्मित कैलाश मंदिर विशेष प्रसिद्ध है, ठीक है। तो दो बात ध्यान करिएगा यहाँ पे कि कृष्ण प्रथम ने कौन सी मंदिर बनाई थी? कैलाश मंदिर, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थापित सिंधु घाटी सभ्यता जिस नदी पर बसी थी वे थी पहला झेलम, चिनाब, सिंधु एवं गंगा। चलिए बताइए फ्रेंड इसका राइट ऑप्शन कौन सा होगा? सो यहाँ पे राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी, पहला, दूसरा और तीसरा, ठीक है, गंगा को छोड़ के। आइए देखते हैं इसको। स्थापित सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार उत्तर में झेलम नदी के पूर्वी तट से दक्षिण में यमुना की सहायक नदी हिंडन के तट तक। इसमें झेलम, सिंधु एवं चिनाब, रावी नदियां हैं, क्योंकि गंगा नदी घाटी में सिंधु सभ्यता का प्रमाण नहीं मिलता। तो Ganga is a right option, यानी गंगा इसमें नहीं होगी। ओके, क्लियर क्वेश्चन। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पत्थर पर प्राचीनतम शिलालेख किस भाषा में थे? Option A Pali, Sanskrit, Prakrit, Brahmi. चलिए अब यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी प्राकृतिक भाषा में थे। ओके, भारत में पाए गए प्राचीनतम ऐतिहासिक शिलालेख अशोक के हैं, जो मुख्यतः ब्राह्मी, खरोष्टी, अरामाइक एवं यूनानी लिपियों में है, ठीक है। इसे प्राकृतिक भाषा में उत्कीर्ण किया गया है, अतः पत्थर पर प्राचीनतम शिलालेख प्राकृतिक भाषा में ही है। ओके, अब यहाँ से क्वेश्चन क्लियर हुआ फ्रेंड। सो फ्रेंड ये रही वीडियो, वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay, thanks, best of luck, thank you.